एक दिवाली से काम नहीं चलेगा एक दिवाली हो गई और उस दिवाली के बाद जनवरी में 22 जनवरी को भी दिवाली मनाई जाएगी ये दिन इतना बड़ा है और इतना बड़ा क्यूं है क्यूंकि 500 वर्षों के संघर्षों के बाद ये दिन आया है ऐसी थोड़ी के दिनम स पर आपको लगता है कि मौझूदा पीडियां जन्हों नहीं देखा वो वो संघर्ष को समझ पारे हम समझाएंगे ना हम उनको पताएंगे कि क्या क्या हुआ है चिहत्तर युद्र लड़े हैं हमने एक दो नहीं राम मंदिर बनाने के लिए 76 टाइम्स भी है फॉट बैटल्स इसलिए एक बात जो अयुद्या के लिए कही जाती है इसके नाम का ताथपर एक कहता है कि जहां कभी युद्ध नहीं हुआ और एक कहता है जिससे कोई युद्ध लड़ नहीं सकता है क्योंकि विजय अयुद्या की ही होगी तो जहां कभी युद्ध नहीं हुआ की भी बात लोग कहकर ये कहते हैं कि अरे ये तो सिर्फ राजनीतिक युद्ध है जो यहां चड़ा इस देश में राजनीती एगर हुई है ना तो हिंदू के साथ हुई है और बहुत ओची राजनीती हुई है अब तो राजनीती नहीं हो रेश में अब तो रामनीती हो रही है और इस रामनीती को कोई रोक के देखाए ये जीवन परियंद होती रहेगी राम के बारे में जब आप बात करते हैं तो मैं एक वीर रस आपकी बातों में महसूस करती हूँ पर वो राम मंदिर के निर्मान से जड़ा रहे वो भाव तो एक तरफ राम जी है मर्यादा राम जी है विनम्रता कहते हैं क्रिश्ण जी को अपनी तारीफ कितनी भी उनको सुना दो वो मंद मंद मुसको आते हैं राम जी अपनी नजरें नीची रखते हैं सर जुकाते हैं क्योंकि उनको थोड़ी जिजग होती है अपनी तारीफ सुनने में तो ऐसे भगवान के लिए कविताय रचने में वो शब्द गढ़ने में कठिनाई आती है भगवान श्री राम मेरे लिए वो पराक्रमी है जिन्होंने रामण जैसे असुर को मार गिराया तो उनकी सोम्यता उनका सोहार्द पूर्ण व्यक्तित्व उनकी निर्मल मंद मंद मुसकान वो सब अपनी जगे लेकिन ये भी सच है कि जब भगवान श्री राम को शस्त्र बोले राम सकोप तब भय बिन होई न प्रीत तीन दिवस तक पंथ मांगते रघुपत सिंधु किनारे बैठे पढ़ते रहे चंद अनुनई के प्यारे प्यारे उत्तर में जब एक नाद भी उठा नहीं सागर से उठी अधीर धदक पावरुष की आग राम के शर से सच करिश्टा भी हो जाता है साथ में वो भावुक भी हो जाते हैं ऐसे ही नहीं लोग श्री राम लला को टेंट में देखके या फिर अस्थाई मंदिर में देखके फूट फूट करोने लगते हैं और इसलिए जब मनुझ मुंतिशिर की पंक्तियां हम रूठने और मनाने की र अपने जनम जनम की खोश बताएं राम से चल के राम पे आएं प्रेम कोई हम और न जाने राम से रूठे राम से माने राम सिया की करुण कहानी एक है चंदन एक है पानी इतनी सी तो बात है और हमने इस देश में कितने वरश कितने वर्षों तक एक बात देखी है कि जो रा आप दिन बदले हैं अब तो हर्ष का अवसर है अब दुनिया बदल चुकी है सोया हुआ सनातन चैतन्य है सजग है वो वक्त कुछ अलग था ये वक्त कुछ अलग है आज अस्थाई मंदर का अंतिम दिन है जिसके बाद उस भव्य मंदर में राम लला चले जाएंगे जो महल ह और उसके साथ ही एक और विग्रह राम लला का रहेगा तो ये केवल ऐसी बात नहीं है कि यहाँ पर कोई अनुष्ठान हो रहा हो जिसमें केवल जो पुजारी है वो लगे हुए हैं यहाँ पूरा राष्ट्र एक हो रहा है बिल्कुल राम रास्ट्र पुरुष हैं हमारे देश में तो ऐसी ऐसी वाएं पहला ही जाती है कि भाई देश के इस भाग में राम को मानते हैं उस भाग में राम को नहीं मानते हैं उत्तर में मानते हैं दक्ष्ण में नहीं मानते हैं मैं अध्यान करके बता सकता हूं ये ब लिकल मुझे मुझे लगता है उनमाद श्यूज़ी नहीं सकता बिलकुल नहीं राम के साथ नहीं जुड़ सकता और जब हुँम हिंदुत्य कि जुशाट को करते हैं कि की जुदिवाट्त की सहेंट рук सिटा है वह अपने आप में अनुकरणी है उसका उधारन आप चुप चाप हाथ जोडे नियाय लेक्षा करते नहीं कि एक दिन अमारी सूध ली जाएगी एक दिन अमारे भगवान आएंगे खून की नदियां बह जाती कहीं और होता तो क्योंकि हमें भगवान श्री रामने मर्यादा से खही है हम एक ही चीज जानते हैं कि नियाई के मार्क पर चलना है हम प्रतिक्षा करेंगे 134 साल 1885 में पहली बार अदालत में ये केस गया था और 2019 में सुप्रीम कोड का फैसला आता है कि हाँ सर्जू का ये तर्ट श्रीर राम की ज़िए